Hello, good afternoon, नमस्कार। agriculture adda twenty four seven में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर मीनाक्षी राठी और यहाँ हम प्रैक्टिस करते हैं अपने entomology के एमसीक्यूज़। तो बच्चों जो है फटाफट से अपने सारे काम छोड़ छाड़ कर आ जाइए, हम प्रैक्टिस करेंगे entomology के एमसीक्यूज़। और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आप चैनल पर नए हैं। अड्डा की ऐप अगर अभी तक डाउनलोड नहीं की है तो अड्डा की ऐप जो है ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। इसमें आपके लिए काफ़ी सारी क्विज होती है, सारी वीडियोस अवेलेबल होती है, तो so you can download the Adda app. Okay, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को और चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Good afternoon Tanuja and welcome to the session. तो हमारा पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने यहाँ है। The proboscis of in the month sorry mouth part of the butterfly is formed from. Proboscis जो है माउथ पार्ट का माउथ uh, का पार्ट है, ये कौन से पार्ट से मॉडिफाई होकर बनता है? प्रोबोसिस कौन से माउथ पार्ट से मॉडिफाई होकर बनता है? Labium, galea of maxillae, maxillary palpi या फिर galea of mandible. With which mouth part uh, your uh, uh, proboscis is formed? And your time starts now. Labium, galea, maxillary palpi या फिर galea of the mandibles. किसके थ्रू जो है आपका uh, जो है माउथ पार्ट्स बनते हैं? सो, यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? यहाँ पर राइट आंसर होना चाहिए आपका galea of maxillae. Galea of maxillae से आपका प्रोबोस्किस बनता है। प्रोबोस्किस किससे बनता है? गेलिया ऑफ मैक्सिलरी से बनता है। ये मॉडिफाइड फॉर्म इसकी होती है और बटरफ्लाई में ये प्रेजेंट होती है। तो बटरफ्लाई में आपको uh, जो ये आपका हेड है वहाँ से जो है गेलिया मॉडिफाई होकर इस तरह प्रोबोस्किस बनाता है लंबा सा। और ये प्रोबोस्किस का काम क्या है? ये प्रोबोस्किस का काम है नेक्टर को सक करना। तो नेक्टर को सक करना इसका काम है। तो चलिए, वंदना ने भी सही आंसर दिया था, आरती ने भी सही आंसर दिया था, अखिलेश ने भी सही आंसर दिया है। Moving to the next question, the last segment in the abdomen of male cockroach. Male cockroach की लास्ट अंतिम सेगमेंट जो है उसमें addition of cerci will have a pair of, उसमें एडिशन ऑफ uh, आपकी सरसाई प्रेजेंट होती हैं which will have a pair of, उसमें कौन सा पेयर प्रेजेंट होता है? काउडल फिलामेंट का पेयर प्रेजेंट होता है, एनल स्टाइली का पेयर प्रेजेंट होता है, क्लास्पर्स उसको कहा जाएगा या फिर पैरा पैराप्रोक्स उसको कहा जाएगा। जो आपके कॉकरोच हैं उनमें लास्ट सेगमेंट में जो सरसाई होती है उसे क्या कहा जाता है? एंड आंसर अगेन हमें फटाफट मिल गया है, तो यहाँ पर आपका आंसर है anal styli, anal styli present होता है। चलिए moving to the next question. Accessory glands of mesodermal origin. Accessory glands हैं और मेसोडर्मल इन ओरिजिन है। तीन आपकी डर्म्स होती है, एपिडर्म होती है, मेसोडर्म होती है, हाइपोडर्म होती है। मेसोडर्म आपकी बीच वाली लेयर होती है, तो उससे कौन सा जो है आपका एसेसरी ग्लैंड बनता है जो मेल रिप्रोडक्शन में origin in the male reproduction system in the cockroach, उसमें वो पार्टिसिपेट uh, करता है। मिल्क ग्लैंड्स में करेगा, सॉरी मिल्क ग्लैंड प्रेजेंट होता है, मिसेंडेना प्रेजेंट होता है, कॉलीफेरल ग्लैंड प्रेजेंट होता है या वेसिक्यूला सेमिनलिस प्रेजेंट होता है। And your time starts now, फटाफट आंसर कीजिए। Uh, आपके जो accessory glands of mesodermal origin है, यानी कि मेसोडर्म से वो ओरिजिन होते हैं, ओरिजिनेट होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में उनका जो है फंक्शन देखा जाता है, वो कौन सा ग्लैंड है? तो वो कौन सा ग्लैंड है? वो मेजाडेनिया ग्लैंड है। मेजाडेनिया मेसोडर्म से याद रख लीजिएगा, ये मेजाडेनिया ग्लैंड है जो आपके कॉकरोच में प्रेजेंट होता है। चलिए moving to the next question. Earthworm. Earthworm has a circulatory system in uh, extensive and uh, आपके जो अर्थवॉर्म है उसमें कौन सा सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है? Hemocoelic, open type, close type या फिर expanded by typhlosole. So in earthworm कौन से टाइप का जो है आपका uh, ये सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है? हीमोसिलिक प्रेजेंट होता है, ओपन टाइप, क्लोज टाइप या फिर एक्सपेंडेड बाय टिफ्लोसोल। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होना चाहिए? यहाँ पर आपका आंसर होना चाहिए क्लोज्ड टाइप। क्लोज्ड टाइप जो है सर्कुलेटरी सिस्टम आपके अर्थवॉर्म में होता है। इंसेक्ट्स में कौन सा होता है? इंसेक्ट में आपकी हीमोसील होती है जिसमें uh, जो है आपका ब्लड फ्लो करता है। तो यहाँ पर आंसर अखिलेश बी दे रहे हैं, गिरीश सी दे रहे हैं और यहाँ ये याद रखिएगा आपके अर्थवॉर्म में ओपन टाइप नहीं होता है, क्लोज्ड टाइप होता है, जबकि इंसेक्ट्स में आपका ओपन टाइप देखने को मिलता है। नॉर्मली इंसेक्ट्स में आपको ओपन टाइप देखने को मिलता है, लेकिन अर्थवॉर्म में क्लोज्ड टाइप होता है। चलिए, insects are the most abundant and diversified animals on the earth. Earth पर सबसे ज़्यादा मात्रा में और सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी के साथ इंसेक्ट्स को पाया जाता है, उसके क्या कुछ रीजन्स हो सकते हैं? तो ये तो हमने पहले ही क्लास में अपने इंट्रोडक्टरी क्लास में किया था जब हम कंसेप्चुअल entomology कर रहे थे। तो फटाफट से बताइए, segmented body, antenna, three pairs of leg या फिर कैपेसिटी ऑफ फ्लाइट।
किसके कारण जो है इनमें इतनी अबेंडेंस पाई जाती है? Tanuja says C, three pairs of leg. No, the answer is capacity of flight. Capacity of flight यानी कि इनमें क्योंकि उड़ने की क्षमता है, अपना नेक ये बहुत जल्दी चेंज कर सकते हैं, प्रीडेटर के बहुत जल्दी हाथ नहीं आते हैं क्योंकि ये उड़ जाते हैं, अपनी जगह चेंज कर सकते हैं, तो फ्लाइट जो है इनको काफ़ी हेल्प करती है सर्वाइव करने में और आ, अपनी अबेंडेंस बढ़ाने में। So flight is the right answer. The Noctuidae which is common pest of both pigeon pea and chickpea. कौन सा पेस्ट है जो पिजन पी और चिक पी में कॉमन है और नॉक्टिडी फैमिली से बिलोंग करता है? Spodoptera litura, Aedisura atkinsoni, Helicoverpa armigera या फिर बेमेसाई इन्फेरेंस। इनमें से कौन सा इंसेक्ट है जो पिजन पी और चिक पी में जो है कॉमन है और नॉक्टिडी फैमिली से बिलोंग करता है? Spodoptera litura, Aedisura atkinsoni, Helicoverpa armigera या फिर बेमेसिया इन्फेरेंस। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या है? Helicoverpa armigera. Helicoverpa armigera जो है आपका दोनों में कॉमन होता है और ये नॉक्टिडी फैमिली से बिलोंग करता है। तो इसका आंसर तो काफी बच्चों ने सही दिया है, मस्तराम, नैन्सी, सत्यम, अखिलेश, अंकित, अर्पित, सभी ने इसका आंसर जो है सही दिया है। तो ये आपका हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा आंसर है। चलिए, हाफ मून शेप्ड स्क्रैपिंग, यानी कि इस तरीके की स्क्रैप करके वो इस तरीके की शेप बना लेगा, हाफ मून शेप का बना लेगा शेप को। तो हाफ मून शेप्ड स्क्रैपिंग और notching of the brinjal leaves, brinjal की लीफ पर इस तरीके के स्क्रैपिंग पैटर्न्स देखने को मिलते हैं। ये किस इंसेक्ट की वजह से होता है? यूरेंटियस स्पीशीज की वजह से होता है, एपिलाचना विगिनशियो पंक्टाटा की वजह से होता है, लेटिसिनोड्स ऑर्बोनालिस की वजह से होता है या माइलोसिरस सब फैशिएंटस की वजह से होता है। इनमें से किसके कारण जो है इस तरीके की शेप के स्क्रैपिंग्स देखने को मिलते हैं ब्रिंजल के प्लांट पर, यानी कि आपका जो एग प्लांट होता है, ब्रिंजल प्लांट होता है, उस पर देखने को मिलते हैं। आंसर आ रहे हैं, Ankit says B, Tanuja says B, Shanti says B. तो यहाँ पर आपका आंसर क्या है? यहाँ पर आपका आंसर है माइलोसिरस सबफेसिएंटस। माइलोसिरस सबफेसिएंटस जो है आपका आंसर है। एपिलाचना आपका आंसर नहीं है, तो ज़रूरी नहीं है कोई फेमस चीज हो वही पूछी जाए। आ, इसका जो कॉमन नाम होता है ये होता है ऐश विविल।
Ash weevil इसको कहा जाता है और ये हाफ मून की शेप में स्क्रैपिंग करता है लीफ के ऊपर, ठीक है। So somebody has given, Girish has given answer D. So uh, Girish को जो है यहाँ पर ब्राउनी पॉइंट्स मिलते हैं, उन्होंने ही सही आंसर दिया है। अच्छा, मैं ये बात सोच रही थी कि रोज हम क्विज तो करते ही हैं, कल से हम अपने पॉइंट्स कलेक्ट करना शुरू करते हैं कि कितने क्वेश्चन हुए हैं टोटल, उसमें से हमने राइट आंसर कितने दिए हैं, रॉन्ग आंसर कितने दिए हैं। तो अपने पॉइंट्स हर स्टूडेंट्स को खुद काउंट करने हैं, चीटिंग नहीं करनी है। और लास्ट में हम देखेंगे किसका स्कोर जो है सबसे ज़्यादा होता है। तो लास्ट में हम कमेंट करके अपने स्कोर्स बताएंगे और देखेंगे सबका आ, सब में से किसका स्कोर जो है सबसे ज़्यादा हुआ है। तो कल से हम ये स्कोरिंग वाला गेम खेलने वाले हैं, ठीक है। तो आज के लिए आ, हिंदी में बच्चा आपका जो IFFCO का एग्ज़ाम है वो इंग्लिश में ही आने वाला है, इसमें हिंदी में नहीं आएगा। इसमें एक ही मीडियम है, इंग्लिश मीडियम। तो ये क्योंकि IFFCO एग्ज़ाम के ओरिएंटेड है इसलिए यहाँ पर इंग्लिश में ही आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए, the spiraling white fly infesting the leaves of many crops. Spiraling white fly काफ़ी क्रॉप्स पर अटैक कर रही है, तो स्पायरलिंग वाइट फ्लाई का नाम क्या है? Bemisia tabaci, Aleurolobus species, Aleurodicus dipercus dispersus and none of the above. Spiraling white fly, spiraling white fly जो है किसको बहुत क्रॉप में इन्फेस्टेशन करती है, तो इसका जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है? What is the scientific name of your spiraling white fly? चलिए, तो टाइमर तो मैम चलाना भूल ही गई है, बट यहाँ पर हमें आंसर मिल गए हैं। A A A A is not the right answer बच्चा। एल्यूरोडाइकस डिस्पर्कस जो है आपका राइट आंसर है। So C is the right answer. Again Girish ने सही आंसर दिया है, Girish has given the right answer. Aleurodicus dispersus जो है आपकी स्पायरलिंग वाइट फ्लाई है। नॉर्मली वाइट फ्लाई का नाम क्या होता है? बेमेसे टेबिकाई हम लगा देते हैं, लेकिन वाइट फ्लाई के एक्चुअली बहुत सारे वेरिएंट्स हैं, उनके डिफरेंट डिफरेंट नाम होते हैं, डिफरेंट क्रॉप्स में वो इन्फेस्टेशन करती हैं। तो यहाँ पर जो स्पायरलिंग वाइट फ्लाई है उसका नाम आपका ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है। चलिए, moving to the next question, the noctuid borer on ragi. Noctuid का मतलब क्या है? वो नॉक्टुडी फैमिली से बिलोंग करता है, बोरर है और रागी क्रॉप पर ये आता है। तो इनमें से कौन सा ऐसा इंसेक्ट है जो नॉक्टुडी फैमिली से बिलोंग करता है और रागी क्रॉप पर आता है? सिसेमिया इन्फेरेंस, काइलोपार्टिलस, काइलो सुप्रेसेलिस या फिर Scirpophaga nivella. Which one of them is the noctuid borer?
तो ये दोनों जो आपके लास्ट के हैं ये तो राइस के जो राइस के इंसेक्ट्स हैं, और काइलोपार्टेलिस तो मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था ये स्टेम बोरर है, शॉर्गम में होता है। तो रागी में जो है सेसेमिया इन्फेरेंस जो है रागी में होता है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या है? राइट आंसर है आपका A, A is the right answer. चलिए moving to the next question. The bushy appearance with dead heart in sugarcane at sixth internode is due to. Uh, जो बुशी अपीयरेंस होती है, यानी कि बुशी अपीयरेंस आपकी जो लीफ है ऊपर की वो छोटी लेंथ में हो जाती हैं, क्रिंकल शेप देती हैं और बुशी लाइक अपीयरेंस उसकी हो जाती है। और इसमें आपको डेड हार्ट्स भी देखने को मिलते हैं सिक्स्थ इंटरनोड से। सिक्स्थ इंटरनोड से इसमें डेड हार्ट्स भी देखने को मिलते हैं शुगर केन में। तो ये किस इंसेक्ट के कारण ऐसा होता है? किस इंसेक्ट के कारण आपको डेड हार्ट्स और बुशी अपीयरेंस देखने को मिलती है? एक्सेस इरिगेशन के कारण, टॉप बोरर के कारण, एक्सेस नाइट्रोजन के कारण या फिर मिली बग के कारण। So which one of them is responsible for bushy appearance and dead hearts in sugarcane? तो यहाँ पर आंसर आ रहे हैं बी, ए और B, B. So B is the right answer. Top borer जो है आपका पेस्ट है जो इन इसमें इन्फेस्ट करता है शुगर केन में, और जो ये इसकी जो क्राउन होती है, टॉप होती है, जिधर लीव्स होती है उधर बंची टाइप अपीयरेंस दिखाता है, ये इसका सिम्टम है। और उसके बाद इसमें डेड हार्ट्स भी बनते हैं। तो top borer is the right answer. चलिए, scientific name of banana aphid. Banana aphid का साइंटिफिक नेम क्या है? बनाना एफिड का साइंटिफिक नेम क्या है? Thrips florum, Pentalonia nigronervosa, Cosmopolites sordidus, Virachola isocrates. Which one of them is the scientific name of banana aphid? Thrips florum, Pentalonia nigronervosa, Cosmopolites sordidicus या फिर वेराकोला आइसोक्रेट्स। चलिए, अरे वाह, फटाफट आंसर आए जा रहे हैं। Some says B, some says A, some says B again. So yes, B is the right answer. Pentalonia nigronervosa जो है ये आपका सही आंसर है। तो इसका नाम ही एक्चुअली काफ़ी इंटरेस्टिंग था, तो ये आ, मुझे भी हमेशा याद रहता था। हालांकि मैंने आपको बताया है कि मुझे साइंटिफिक नेम्स थोड़े से कम ही याद रहते हैं, लेकिन इसका नाम काफ़ी इंटरेस्टिंग था तो ये मुझे हमेशा याद रहता था कि मैंने इसको याद ही ऐसे किया था। You know, मुझे पेंट लेने जाना है, ट्राउज़र पेंट लेने जाना है and I am getting nervous, तो इस तरीके से मैंने इसको याद किया था, पेंटालोनिया निग्रोनर्वोसा। तो ये जो है आपके बनाना का एफिड है और काफ़ी फेमस है।
चलिए, मीना चौधरी ने तो अपने जो है बी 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 बहुत कैपिटल कैपिटल में लगा के उसको लॉक भी कर दिया कि मैम इसको लॉक कर दीजिए, यही राइट आंसर है। चलो वेरी नाइस। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, white parallel streaks along leaf axis in rice is characteristic symptoms of. White colour की स्ट्रीक्स यानी कि सफेद रंग की धारियां आपको राइस में, राइस की लीफ में देखने को मिलती है, धान में देखने को मिलती है। तो ये जो वाइट कलर की धारियां हैं, वाइट स्ट्रीक्स हैं, ये किस इंसेक्ट के कारण होती है? स्किरको स्किरपोफैगा इंसर्टिलिस के कारण, डिक्लाडिस्पा आर्मिजेरा के कारण, नेफोटेक्टिक्स निग्रोपिक्टस के कारण, या फिर none of the above. And time starts now. चलिए आंसर हमारे पास आ रहे हैं ए ए ए ए ए आंसर हमारे पास आ रहा है Serpophaga incertulas. I guess B, Girish says B, Damini says B. तो आपका बी जो है राइट आंसर है, डिक्लाडिस्पा आर्मीजेरा। डिक्लाडिस्पा आर्मीजेरा जो है इसको राइस हिस्पा के नाम से आप जानेंगे। ये मैंने आपको याद करवाया था पिछली क्लास में, हिस्पा एंड डिस्पा को याद रखिएगा। तो हिस राइस हिस्पा जो है उसमें वाइट कलर की स्ट्रीक्स बनती हैं उसकी लीव्स पर, जो उसका कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम होता है। ओके, नेफोटेक्टिक्स निग्रोपिक्टस, नेफोटेक्टिक्स निग्रोपिक्टस का कॉमन नाम फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए। नेफोटेक्टिक्स निग्रोपिक्टस का कॉमन नाम काफी फेमस ये जो है आपके राइस का इंसेक्ट है, तो इसका कॉमन नेम क्या होता है फटाफट बताइए। नेफोटेक्टिक्स निग्रोपिक्टस का कॉमन नाम, तो इसको क्या कहा जाता है? इसको ग्रीन लीफ हॉपर कहा जाता है। लीफ हॉपर तो आप लोगों ने इसमें सुना ही होगा राइस में, तो इसको ग्रीन लीफ हॉपर कहा जाता है। तो ये काफ़ी जो है इम्पॉर्टेंट और मेजर पेस्ट है राइस का, और आ, काफ़ी क्वेश्चन इससे अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तो इसका साइंटिफिक नेम आपको याद रहना चाहिए। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ है, in rice which insect cause yellowing and drying of plant leading to condition known as hopper burn. किसके कारण आपके फील्ड में हॉपर बर्न होता है? ब्राउन प्लांट हॉपर की वजह से, व्हाइट बैग्ड प्लांट हॉपर की वजह से, गंधी बग की वजह से, या फिर both A and B.
Due to which insect your hopper burns come in rice? Hopper burn का क्या मतलब है? आपके प्लांट जो है येलो कलर के हो जाएंगे, ड्राई हो जाएंगे, सूखने लग जाएंगे, जिसके कारण आपका पूरा जो पैच है जहां पर ये इंसेक्ट मौजूद है वो पूरा ड्राइड दिखेगा, जला हुआ सा दिखेगा, इसीलिए इसको होपर बर्न कहा जाता है। और ये जो है आपके ब्राउन प्लांट हॉपर की वजह से होता है। सो, नीला पर्वता ल्यूगेंस जो है इसका साइंटिफिक नेम है ब्राउन प्लांट हॉपर, जिसके कारण हॉपर बर्न दिखाई देता है राइस में। तो इसको भी जो है याद रखिएगा, it is an important question. Okay, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए moving to the next question. Nibbling of rice, nibbling of rice earhead and defoliation leaf midrib in rice is uh, leaving midrib in rice is by, यानी कि निबलिंग ऑफ ईयरहेड की जाती है, ईयरहेड को uh, चूट लिया जाता है, खा लिया जाता है, और आपकी जो लीफ है उसको भी इस तरीके से खाया जाता है कि केवल मिडरिब छोड़ी जाती है, केवल मिडरिब रह जाती है, लीफ लैमिना को पूरा खत्म कर दिया जाता है। तो ये कौन से इंसेक्ट के सिम्टम्स हैं? राइस ग्रास होपर के, कटवर्म के, राइस ब्लू बिटल के, या फिर none of the above. And your time starts now. तो rice grasshopper, cutworm, rice blue beetle या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पर आपका answer Tanuja says B, Satyam says B, Praveen, Girish, sorry Parveen says B, Girish says A. So Girish जो है काफी पढ़कर आए हैं अपनी entomology को। Rice grasshopper is the right answer. Rice grasshopper जो है इसके कारण आ, ये जो आपके सिम्टम्स हैं ये दिखाई देते हैं, यानी कि पूरी लीफ लैमिना को खा लिया जाता है, केवल मिडरिब इसमें छोड़ी जाती है। तो ये आपका आ, जो है राइस ग्रास हॉपर के कारण होता है। A is the right answer. चलिए moving to the next question. In paddy the elongation of leaf sheath when infested by gall fly is due to which chemical? जब गॉल फ्लाई इसको अटैक करती है तो एक केमिकल रिलीज होता है जिसके कारण इसकी जो लीफ शीथ है वो इलोंगेट हो जाती है। तो ये किस हार्मोन के कारण होता है? एलेथ्रिन के कारण, एक्डाइसोन के कारण, सेसिडोजिन के कारण या फिर एलोमोन के कारण? Which hormone is responsible for leaf sheath elongation? Leaf sheath elongation. Kirti Mishra says A, Girish says A, Sakshi says A, Aarti says A, Satyam says C. तो भाई इस बार सत्यम सही है, तनुजा भी सही है। C is the right answer. Cesidogen जो है हार्मोन होता है, जिस हार्मोन नहीं एक्चुअली केमिकल होता है, जिसके कारण लीफ शीथ इलोंगेशन होती है। So C is the right answer. Okay, चलिए moving to the next question. Jowar jowar stem borer caused dead heart in early stage of the crop, reddening of sorghum midribs and holes in the roll of newly opened leaves belong to the family. Uh, आपका जो ये ज्वार स्टेम बोरर है इसके क्या क्या सिम्टम्स हैं? ये uh, आपके डेड हर्ट्स बनाता है और जो मिडरिब्स होती हैं उनको रेड कलर की अपीयर होती हैं और इसमें होल्स प्रेजेंट होते हैं। जो नई लीव्स बनती हैं, रोल्स बनते हैं, उनमें होल्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये इसके सिम्टम्स हैं। सिम्टम्स यहाँ पर काफ़ी स्पेसिफिक थे तो क्वेश्चन में ही काफ़ी जो है लंबा चौड़ा डाल दिया, इतना डालने की ज़रूरत नहीं थी। ज्वार स्टेम बोरर बेसिकली आपका किस फैमिली से बिलोंग करता है? मस्किडी फैमिली से, नॉक्टिडी फैमिली से, डेल्फासिडी फैमिली से या फिर कैरम्बिडी से? To which family your jowar stem borer belongs to? Muscidae, Noctuidae, Delphacidae, Crambidae. Crambidae जो है इसका राइट आंसर है, जो कि ये आपका जो स्टेम बोरर है, ज्वार स्टेम बोरर, ये कैरम्बिडी फैमिली से बिलोंग करता है। So Crambidae is the right answer. D जिन्होंने भी दिया है वो सही जवाब है। तो आपको फिर से मिलते हैं ब्राउनी पॉइंट्स। आज से ब्राउनी पॉइंट्स मिल रहे हैं, कल से हम इसके क्विज खेलेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में इतने ही क्वेश्चन, कल फिर मिलेंगे हम अपनी और क्वेश्चंस के साथ। तो कल से हम यही करने वाले हैं, ठीक है। आप सभी लोगों को अपने अपने स्कोर कार्ड रखने हैं, पास में एक पेन लेकर बैठिएगा। जो जो क्वेश्चन को आप सही लगाते जा रहे हैं अपने आप को वन मार्क देते चले जाइएगा। जो जो गलत क्वेश्चन को लगा रहे हैं वो जो है अपने जीरो मार्क्स दे देगा। तो there is no negative marking. और फिर हम लास्ट में अपना स्कोर कार्ड चेक करेंगे किसके कितने सही जवाब हैं। तो बिल्कुल ईमानदारी से खेलिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। कल फिर से जो है हम अपनी entomology की क्लास में मिलेंगे। और एग्रीकल्चर महापैक की जो वैलिडिटी है वो डबल वैलिडिटी तो ख़त्म हो गई, अब ये केवल आपको बारह महीने के लिए ही मिलेगा और सभी एग्रीकल्चरल एग्जाम के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो आई, आपका I B P S O है और चाहे आपका नाबार्ड है, चाहे वो आपकी स्टेट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ के एग्ज़ाम्स हैं, चाहे आपका एफ सी आई आने वाला है, चाहे आपका ये IFFCO आ चुका है, एन एफ एल है, कितने भी एग्ज़ाम हैं, क्योंकि इसमें एग्रीकल्चर से रिलेटेड सारा स्टडी पैकेज है। यानी कि इन सभी पैकेजेस में जो जो अवेलेबल है वो महापैक में आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो इसमें काफ़ी सारा स्टडी कंटेंट आपको मिलता है, live classes, video classes, test series, e books सभी मिलता है, ठीक है।
आ, तो क्वेश्चन के साथ थोड़ी थ्योरी भी बता दीजिए कीर्ति, क्योंकि ये सिर्फ आधे घंटे की क्लास है बच्चा, तो यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो पाता है। आ, कुछ क्लासेस मैंने entomology की ली हैं आपकी थ्योरी क्लासेस, तो वो आप U P CATET and Rajasthan J E T के अंडर ली थी, तो उनको आप सर्च कीजिएगा agriculture adda twenty four seven पर, आपको वहाँ मिल जाएंगी। और वहाँ से हम पिकअप करेंगे जहाँ हमने छोड़ा था अपनी रात वाली क्लास में, यानी कि एग्रीकल्चर कंप्लीट फाउंडेशन की क्लास में हम जैसे ही बायोटेक्नोलॉजी कवर होगी फिर वहाँ पर हम entomology की जो है थ्योरी क्लास लेना शुरू करेंगे। ओके, तो आज की इंफॉर्मेशन इतनी ही। और आप सभी को एक बार फिर से बता दूं, IFFCO का आपका पेड बैच शुरू हो रहा है बारह अप्रैल से। तो जो भी बच्चे बच्चों ने IFFCO का फॉर्म भरा है, IFFCO को टारगेट कर रहे हैं, बारह अप्रैल से आपका बैच स्टार्ट होने वाला है। जल्दी से एनरोल कीजिए, रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरिए और आ, हमसे वन टू वन इंटरेक्शन करने ज़रूर आइए। जो आप इस पैकेज को खरीद सकते हैं agriculture adda twenty four seven की वेबसाइट पर, और कोड यूज़ करना है आपको Y four four eight, Y four four eight को कोड यूज़ करके लीजिएगा, सेवेंटी सेवन परसेंट का आपको इसमें डिस्काउंट मिलेगा। तो ये थी हमारी entomology की class. Conceptual class of biotechnology हम रात को आठ बजे ले रहे हैं, तो जो जिन बच्चों को बायोटेक्नोलॉजी समझने में दिक्कत है वो रात को आठ बजे मेरे साथ मिल सकते हैं, जहां पर हम कंसेप्चुअल क्लास लेते हैं। Okay, good bye, take care and अपनी नेक्स्ट क्लास के लिए तैयार हो जाइए।